जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस के प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपने अपडेट की हम शुरुआत करने वाले हैं हैदराबाद स्थित Astra Microwave Products Limited को लेकर आई एक बड़ी अपडेट से। देखिए, आप सबको भी पता है और हमें भी पता है कि अगर हम सही मायने में आत्मनिर्भरता को प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी ये है कि पब्लिक और Private Sector कंधे से कंधा मिलाकर काम करें। और इसी क्रम में एक बड़ी अपडेट सामने आई है, जहां पर हैदराबाद स्थित Astra Microwave Products Limited को उत्तम Fire Control Radar के लिए, जो कि हमारा ऐसा रडार है, इसके लिए एज अ मैन्युफैक्चरर चिन्हित किया गया है। और अब ये तेजस मार्क वन ए में यूज उपयोग में लाए जाने वाले जो उत्तम मार्क वन ए रडार हैं, इनका निर्माण करने वाले हैं। ये डेवलपमेंट काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि ये ना सिर्फ हमारे फॉरेन रडार, रडार के ऊपर जो ओवर डिपेंडेंसी है उसको कम करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, बल्कि हमारी जो Indigenous कैपेबिलिटी है उसको इन्हेंस भी करेगा। इस रडार को basically Defence Research and Development Organisation की Electronics and Radar Development Establishment के द्वारा विकसित किया गया है। लेकिन अगर हम तेजस मार्क वन ए की करंट फ्लीट की बात करें तो जो अभी एयरक्राफ्ट आ रहे हैं ये Israeli Elta E L M two zero five two AESA radar से इक्विप होकर आ रहे हैं, जो कि अपने कैपेबिलिटी के लिए बहुचर्चित है, जाने जाते हैं, विख्यात है। लेकिन जो इक्यावनवां तेजस मार्क वन ए आएगा वो हमें स्वदेशी रेडार सिस्टम के साथ देखने को मिलेगा। और एच ए एल का प्लान तो ये है कि आने वाले भविष्य में जब अपग्रेड से ये एयरक्राफ्ट गुजरेंगे तो मौजूदा एयरक्राफ्ट जिनमें इजरायली रेडार का इस्तेमाल किया गया है उसे भी उत्तम ऐसा रडार से स्वैप कर दिया जाएगा। और ऐसे में जो आत्मनिर्भरता को प्राप्त करने का हमारा लक्ष्य है उसमें ये एक बड़ा कदम होगा। अब उत्तम रडार की बात करें या उत्तम एसा रडार की बात करें तो इसमें आपको नौ सौ बारह जो टी आर मॉड्यूल्स हैं वो देखने को मिलते हैं, जो कि एक जो हाई डिटेक्शन रेंज है वो प्रदान करते हैं। और तेजस मार्क वन ए की कैपेबिलिटी को अगर देखा जाए तो ये रडार सिस्टम बहुत बड़े बूस्ट के तौर पर देखा जा रहा है। खैर, आपको बता दें कि आने वाले भविष्य में सिर्फ तेजस मार्क वन ए ही नहीं बल्कि जो हमारा तेजस मार्क टू है उसमें भी उत्तम मार्क टू ऐसा रडार इस्तेमाल होता दिखाई पड़ेगा। और एमका और टेडबीएफ जैसे जो प्लेटफॉर्म है और सुपर सुखोई जैसे जो प्लेटफॉर्म है वो भी Indigenous रडार से ही इक्विप होकर आते नजर आएंगे। हमारी अगली बड़ी अपडेट आ रही है भारत के एक ऐसे प्रोग्राम को लेकर जहां पर जो रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट हैं इनमें जो कन्वेंशनल या Legacy पेलोड है इनको रिप्लेस किए जाने की बात की जा रही है। दरअसल भारत का जो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड स्कीम है ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट की कैपेबिलिटी को एनहेंस करने में, जहां पर अब यहाँ पर जो एडवांस पेलोड इस प्रोग्राम के अंतर्गत विकसित किए गए हैं ये जो Legacy सिस्टम है जो अभी उपयोग में लाए जाते हैं उनको रिप्लेस करेंगे। और ये जो इंक्रीजिंग डिमांड है मॉडर्न वॉरफेयर की उसको पूरा करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले हैं। और ये डिमांड है सर्विलेंस रिकॉनेसेंस ऑपरेशन की, जहां पर Legacy पेलोड अब उतने इफेक्टिव नहीं रहे हैं और उन्हें अब जो एडवांस पेलोड सिस्टम है इनसे इक्विप किया जाएगा या रिप्लेस किया जाएगा, ताकि जो डायनेमिक और कॉम्प्लेक्स बैटलफील्ड सिनेरियो है उसमें ये इफेक्टिव बने रहें और हमारे जो आर्म फोर्सेस हैं उनको सही और सटीक जो जानकारी है वो इनके माध्यम से मिलती रहे।
अगर हम रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट की बात करें तो अभी भी ये पुराने लेगेसी पेलोड्स को इस्तेमाल करती है, जो कि अब जो स्टैंडर्ड रिक्वायर्ड है उसको पूरा करने में फ़िलहाल सक्षम नहीं है, क्योंकि आज के समय में आपको पता है कि हाई रेजोल्यूशन जो इमेजेस है ये काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है मॉडर्न बैटल फील्ड में। और अब यहाँ पर क्योंकि पुराने पेलोड्स की अपनी लिमिटेशन है, जैसे कि लोअर रेजोल्यूशन हो गया या फिर रिड्यूस्ड ऑपरेशनल रेंज हो गई या फिर इनसफिशिएंट डेटा प्रोसेसिंग कैपेबिलिटी हो गई, और ये निस्संदेह मॉडर्न कॉम्बैट में जो परफॉर्मेंस है उसको काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करती है, खासकर जब बात आती है इंटेलिजेंस गैदरिंग रोल्स की। तो इन्हीं सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अब ये पुराने पेलोड को जो एडवांस पेलोड है इनसे रिप्लेस किया जाएगा, ताकि मॉडर्न वॉरफेयर के लिए हमारे जो रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट है इनको तैयार किया जा सके। क्योंकि अगर हम नए पेलोड को इनकॉर्पोरेट करते हैं तो एक्सपर्ट्स का मानना है इससे हमें जो हाई रेजोल्यूशन की जो इमेजिंग है वो देखने को मिलेगी, एक्सटेंडेड रेंज देखने को मिलेगी, और इनके पास एक ऐसी एबिलिटी होगी कि जो रियल टाइम में डेटा ट्रांसफ़र है वो सिक्योरली किया जा सकेगा, जिससे हमारी arm forces up to date रहेंगी सिनेरियो से कि क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, इस चीज़ की जानकारी उन्हें सही समय पर मिल पाएगी। हमारी अगली बड़ी अपडेट जनरल एटॉमिक से आ रही है। हाल ही में भारत ने अमेरिका के साथ इकतीस की संख्या में जो MQ-9 Drone deal है ये फाइनलाइज करी है, जिसमें से क्रमशः पंद्रह ड्रोन भारतीय नौसेना के लिए होंगे और बाकी भारतीय वायुसेना और थल सेना को आवंटित किए जाएंगे। लेकिन इन सारी चीज़ों के बाद क्योंकि भारतीय नौसेना की जो मैरीटाइम और सर्विलेंस कैपेबिलिटी है, मैरीटाइम रिकॉनेसेंस और सर्विलेंस कैपेबिलिटी वो काफ़ी इनहेंस होगी, तो अब जनरल एटॉमिक की नज़र भारतीय नौसेना की उस रिक्वायरमेंट पे आके टिक गई है जहां पर भारतीय नौसेना को ऐसे ड्रोन चाहिए जो कि उनके एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट किया जा सके। और ऐसे में जनरल एटॉमिक इस समय अपना जो इनोवेटिव Mojave या मोजाव आप कह सकते हैं अनमैन अनमैन एरियल व्हीकल, उसको प्रमोट करने में लग गए हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि इस ड्रोन के पास ये पोटेंशियल है कि ये एयरक्राफ्ट कैरियर से भी ऑपरेट कर सकता है और ये भारतीय नौसेना की जो इवॉल्विंग रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने में सक्षम है। Mojave एक शॉर्ट टेक ऑफ और लैंडिंग डेमोन्स्ट्रेटर है जो को, जिसको इनिशियली अनप्रिपेयर्ड और कॉम्पैक्ट लैंडिंग साइट्स को ध्यान में रखकर बनाया गया था, लेकिन इसके पास ये पोटेंशियल है कि ये एयरक्राफ्ट कैरियर से भी ऑपरेट किया जा सकता है। और उस क्रम में अगर देखा जाए तो ये भारतीय नौसेना के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। Mojave अनमैन एयर सिस्टम की बात करें तो ये बहुत सारे कोर सिस्टम को जनरल एटॉमिक के ग्रे ईगल मॉडल के साथ शेयर करता है, जहां पर इसमें एवियोनिक्स और प्रोपल्शन सिस्टम ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन इसमें एक स्टैंड आउट फीचर है कि ये शॉर्ट टेक ऑफ और लैंडिंग कॉन्फ़िगरेशन में देखने को मिलता है, जो कि इसको चैलेंजिंग टेरेन और जो कन्फाइंड स्पेसेस हैं वहां से ऑपरेट करने में मदद करते हैं। और इस समय ऐसे ही कैपेबिलिटी के तलाश भारतीय नौसेना को है ताकि उनके जो ड्रोन है वो एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट किया जा सके, ताकि मैरीटाइम सर्वेलेंस और रिकॉनेसेंस जो मिशन है उनको एग्जीक्यूट करने में आसानी हो। हालांकि अगर हम जनरल एटॉमिक की बात माने तो इनका ये जो ड्रोन होने वाला है ये बेसिकली जो MQ-9 जैसी कैपेबिलिटी है वही रखेगा और ये अलग अलग प्रकार के जो हथियार है उसको कैरी करने में सक्षम होगा। इससे maritime surveillance, anti submarine warfare, airborne early warning और सरफेस स्ट्राइक मिशन एग्जीक्यूट किए जा सकते हैं। लेकिन भारतीय नौसेना के अगर हम परिप्रेक्ष्य में बात करें तो उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि वो पहले Indigenous ऑप्शंस को एक्सप्लोर करेंगे। अगर वो नहीं मिलते तभी जो इम्पोर्टेड ड्रोन है उनके तरफ देखा जाएगा। हमारी अगली बड़ी अपडेट BrahMos एरोस्पेस से है। BrahMos एरोस्पेस को लेकर आपने एक बुरी खबर तो सुन रखी होगी जो कि ब्रह्मोस टू के संदर्भ में है, जहां पर इन्होंने कहा है कि ब्रह्मोस टू का डेवलपमेंट फिलहाल होल्ड पर है क्योंकि इसकी प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा है और अभी चीज़ों को अध्ययन किया जा रहा है और आगे चल के जो बड़े निर्णय हैं वो लिए जाएंगे। लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर भी सामने आई है जो कि काफ़ी राहत भरी है। BrahMos एरोस्पेस ने कंफर्म कर दिया है कि जो मौजूदा ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है इसके इंजन को मॉडिफाई किया जाएगा। जी हाँ, ब्रह्मोस मिसाइल में इस्तेमाल किया जाने वाला जो मौजूदा रैमजेट इंजन है इसको इन्हेंस किए जाने की बात की जा रही है ताकि इसकी सहायता से जो मैक फाइव या उससे ज़्यादा की रफ्तार है वो प्राप्त की जा सके। हालांकि इस कार्य में चार से पाँच वर्ष लग सकते हैं। अभी जो एक्साइटिंग फेज है ब्रह्मोस मिसाइल डेवलपमेंट का ये शुरू होने वाला है क्योंकि कंपनी को इस चीज़ का भरोसा है कि ये जो मौजूदा स्पीड बाउंड्रीज हैं उनको क्रॉस कर सकती है और इसकी प्रिसीजन स्ट्राइक कैपेबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ाई जा सकती है। अपग्रेडेड ब्रह्मोस मिसाइल की बात करें तो ये सेम रिफ्रेम को, जो रिफ्रेम है, एयर फ्रेम है सॉरी, उसको रिटेन करेगी और लेकिन फीचर्स की जहाँ तक बात रही तो ये काफ़ी ज़्यादा एडवांस होगी मौजूदा वेरिएंट की तुलना में। और क्योंकि इसमें एक अपग्रेडेड जो रैमजेट इंजन है वो इस्तेमाल किया जाएगा जिसकी सहायता से ये मिसाइल हाइपरसोनिक स्पीड को प्राप्त करने में सक्षम होगी जो कि मैक फाइव से ज़्यादा की होने वाली है। अब ये काफ़ी क्रूशल बन जाता है क्योंकि अगर हम ब्रह्मोस टू के की बात करें तो उसको लेकर ये माना जाता है कि वो तकरीबन मैक सेवन कैपेबल मिसाइल होने वाली है जो कि एक्सट्रीम हाइपरसोनिक कैटेगरी में आती है। अगर हम करंटली ब्रह्मोस मिसाइल की बात करें तो ये सबसे एडवांस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स में गिनी जाती है दुनिया के और ये अभी मैक 2.8 की रफ्तार को प्राप्त करने में सक्षम है। लेकिन आने वाले भविष्य में जो इसका मॉडर्नाइज वेरिएंट होगा वो इससे भी कहीं ज़्यादा खतरनाक होगा क्योंकि वो तकरीबन 6174 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक पहुंच सकेगा। तो देखते हैं ये हमें डेवलपमेंट कब से देखने को मिलता है क्योंकि अभी तो कहा जा रहा है कि चार से पाँच वर्षों का समय इसमें लग सकता है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।